नमस्कार। पाकिस्तान की covid टेस्टिंग ना के बराबर है और जो हो भी रही है वो बड़ी ख़राब क्वालिटी की है, ऐसा हम नहीं कह रहे, पूरी दुनिया मानती है। इनफैक्ट न्यूजीलैंड पाकिस्तान की क्रिकेट टीम गई थी और वो क्रिकेट टीम यहाँ से एयरपोर्ट से जाने से पहले उनका covid टेस्ट हुआ था, नेगेटिव था। न्यूजीलैंड पहुँचने के बाद पता चला ये तो covid पॉजिटिव है इसमें से कुछ, तो फिर वो उनको क्वारंटाइन में रखा गया और बहुत हंगामा हुआ। खैर जो भी हुआ वो हुआ। इसी टेस्टिंग का नतीजा अब china भुगत रहा है। china का एक शहर है जियान, जो कि शांगजी प्रोविंस का कैपिटल है। पाकिस्तान से एक फ्लाइट वहां पहुंची, उसमें से कुछ लोग covid पॉजिटिव निकले, उन लोगों को क्वारंटाइन में डाल दिया गया। अब क्वारंटाइन में जो लोग डाले उनको जो सर्व करने लोग जा रहे थे उनमें से एक ने इन पाकिस्तानी जो टूरिस्ट थे इनसे covid ले लिया, मीन्स उसको covid हो गया और उसने फैलाया शहर में। china जीरो covid पॉलिसी लेके चल रहा है, जीरो covid टॉलरेंस पॉलिसी, क्योंकि वो अब Winter Olympics का फरवरी में, मतलब दो महीने बाद फरवरी 2022 में <clears throat> Winter Olympics कराना चाह रहा है और इसके लिए जहां भी उसको covid मिलता है इमीडिएटली लॉकडाउन कर देता है। तो ये एक करोड़ तीस लाख का शहर भी लॉकडाउन में जा चुका है। <clears throat> china की हालत यह है कि उसको करीब तीस तैंतीस हज़ार जो वर्कर्स थे अक्रॉस द कंट्री से, वो इस शहर में भगाने पड़े, पूरे शहर को लॉकडाउन करना पड़ा। और इनफैक्ट china ने ये बोला भी कि भैया ये गड़बड़ है, यहाँ से जो आ रहे हैं इनकी टेस्टिंग में मामला गड़बड़ा रहा है और आ, हमें इस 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 कंट्री से अब बच के रहना पड़ेगा, संभल के रहना पड़ेगा। पहले ही गवर्नमेंट ने इन Winter Olympics की वजह से हज़ारों, मीन्स पचास साठ हज़ार से ज़्यादा, एग्जैक्ट फिगर किसी के पास नहीं है कि कितने लोग लगा रखे हैं इस covid के अभियान में, लेकिन बताया जा रहा है टेंस ऑफ थाउजेंड्स, करीब करीब पचास साठ हज़ार के आसपास, और सारे के सारे फ्रंटलाइन वर्कर्स के तौर पे काम कर रहे हैं। इनफैक्ट शिनजियान शहर में 500 से ज़्यादा केस मिल चुके हैं 9 दिसंबर से अब तक, और रेजिडेंट्स को अब बोल दिया गया है कि आप शहर से बाहर, अपने अपने घरों से बाहर ना निकलें, शहर में ना घूमें, और बहुत ज़रूरी हो तो दो दिन में एक बार सामान लेने जाएं। ये सिचुएशन तब है जब पाकिस्तानी फ़्लाइट ने वहाँ जाकर के कुछ कुछ अपना करनामा कराया। लेकिन इस पूरे गेम पे china का कोई ऑफिशियल रिएक्शन नहीं है। जिनहुआ ने बोला है, जिनहुआ ने ये बोला है कि हम के गवर्नमेंट ने लगा दिया है वहाँ पे लॉकडाउन। इनफैक्ट अपना बच्चा है और और ये जो covid है ये प्रसाद हमने ही तो दिया था सारी दुनिया को, अगर हमारे पास वापस आ गया तो हम ब्लेम कैसे करें? तो ब्लेम कहाँ कर सकता था, तैंतीस हज़ार लोग लगाने के बाद भी ये सिचुएशन के उन्हें लॉकडाउन करना पड़ रहा है। हालांकि वर्ल्ड की सिचुएशन से बहुत कम है china में, या china बता कम रहा है। china ने आज तक अपनी एक्चुअल फिगर्स तो कभी डिस्क्लोज नहीं की। कहा यह जा रहा है कि china के पाँच मिलियन मोबाइल्स, यानी कि पचास लाख मोबाइल जब से corona आया है उसके बाद से इनएक्टिव हो गए हैं। इनएक्टिव हो गए हैं मतलब पाँच लाख लोग मारे जा चुके होंगे या वो फ़ोन यूज़ करना बंद कर चुके होंगे, जो भी है। पाँच लाख लोग मोबाइल अगर इनएक्टिव हुए हैं तो कुछ तो है, there is something wrong which China is hiding. China में फ्री प्रेस तो है नहीं, तो वो पता कैसे लगे। इनफैक्ट ये पूरा ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी जो है, हो सकता है दिखावा भी हो, लेकिन पाकिस्तान की फ़्लाइट को वो माफ़ करने के मूड में नहीं है। इससे पहले भी पाकिस्तान को वो भरोसा नहीं कर रहा था। पाकिस्तान से एक ही एक ही लैंड रूट जाता है पाकिस्तान टू china, जिसे बोलते हैं खुंजेबार बॉर्डर। वो एक मई से खोलना था। पाकिस्तान ने बहुत रिक्वेस्ट की थी, उन्होंने बोला चलो ये, वो बंद कर दिया गया था, उन्होंने बोला चलो एक मई से खोल देंगे, लेकिन बाद में चाइनीज़ ने बोला कि ना, इससे गड़बड़ होगी, इनकी टेस्टिंग बड़ी गड़बड़ है, ये हमारे यहाँ corona फैलाएंगे, तो उसको खोला नहीं गया। इनफैक्ट आज तक नहीं खोला गया, बहुत कोशिश की गई थी। उसके बाद ये, उससे भी पहले इस साल की स्टार्टिंग में, आ, मतलब 2021 की स्टार्टिंग में जनवरी में आ, एक फ़्लाइट गई थी china पाकिस्तान की, जिसमें 10 पैसेंजर्स covid पॉजिटिव निकले थे। उसके बाद china ने पाकिस्तान से आने वाली सारी फ़्लाइट्स के ऊपर बैन लगा दिया था। पाकिस्तान में बहुत बुरी तरह से फैला था, तो उसके बाद china ने बहुत कोशिश की थी कि उनको कुछ इक्विपमेंट दिया जाए, कुछ और सामान दिया जाए, लेकिन वो बेकार थी। मास्क मांगे पाकिस्तान ने तो उन्होंने लेडीज़ की ब्रा काट के दे दी। तो ये सिचुएशन चलती रही पाकिस्तान में। पाकिस्तानी पैसेंजर्स जो china पहुंच रहे थे, एक दो फ्लाइट नहीं थी, दूसरी फ्लाइट्स में भी, उसमें भी वो ऑन अराइवल दिखाते थे कि हमारे पास covid नेगेटिव का सर्टिफिकेट है, लेकिन जब china में टेस्टिंग होती थी तो वो पॉजिटिव निकलता था। ये सारी प्रॉब्लम्स जो आई हैं ना, ये सारी प्रॉब्लम्स जो आई हैं, ये सारी प्रॉब्लम पाकिस्तान की टेस्टिंग की वजह से, और china भी ये बात मान रहा है। इनफैक्ट ऑपरेशन स्टॉप कर दिए गए थे, अब अब फ्लाइट्स दोबारा स्टार्ट हुई थी, अब पता नहीं, हो सकता है china इनको दोबारा बंद कर दे। बट then आती बात वहीं पे है कि ये कंट्री की सिचुएशन हुई क्यों, क्योंकि टेस्टिंग एक बहुत महंगा आ, मामला है। आ, हर टेस्ट के पीछे हज़ारों रुपए का खर्चा होता है और <clears throat> इतने सारे लोगों की टेस्टिंग ये कर नहीं सकते, और करें भी तो कैसे। और दूसरी चीज़, पैसा पहले ही नहीं है, एक एक बिलियन डॉलर के लिए घूम रहे। china कभी देता नहीं, china कहाँ देता है, china तो अपना काम निकालता है बस। china तो इनको हथियार बेच रहा है, वो दो क्वालिटी के, वो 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 एकदम एकदम घटिया क्वालिटी के, <clears throat> और जो वो खुद यूज़ नहीं कर रहा, वो जे एफ सेवेंटीन जो china खुद यूज़ नहीं कर रहा, जो जे एफ सेवेंटीन जिसका एक्चुअल डिज़ाइन रशिया ने बनाया था और रशिया को लगा ये डिज़ाइन ठीक नहीं है, तो रशिया ने china को बेच दिया था, और china ने खुद भी उस डिज़ाइन को समझा कि ये बेकार है, तो बोले कि हम जॉइंट वेंचर में पाकिस्तान से बनवा लेंगे वो। तो china भी अपना इक्विपमेंट बिल्कुल बेकार, यूजलेस इक्विपमेंट देता है। इस बार <clears throat> china को समझ में आया कि अगर ओलंपिक्स करवाने तो बेटा पाकिस्तान से बच के रहना पड़ेगा, वरना पाकिस्तान तुम्हारे पास covid फैला देगा और हम फंस जाएंगे। इनफैक्ट अभी तक हमें ये नहीं पता है कि china ने बैन की है कि नहीं फ्लाइट्स, लेकिन china में अंदर से वो कंसिडर कर रहे थे कि पाकिस्तान से तो बैन कर दें। अगर अगर वो बैन कर देते हैं उसका एक रिवर्स इम्पैक्ट हो सकता है। रिवर्स इम्पैक्ट ये हो सकता है कि आ, वो पूरी दुनिया को ये लग सकता है कि कुछ गड़बड़ china में हो रही है और अपने प्लेयर्स और और उस पर उस पर जो ओलंपिक होने वाला है इस पर काले बादल जरूर छा जाएंगे, बाकी कुछ होना हो। हाँ, और जहाँ तक बात ये कि इसकी वैक्सीन तो वैक्सीन तो वही सीनोवैक्स है जो कि china ने दान भी की, फिर उसके बाद फॉर्मूला दे दिया, बोला पाकिस्तान खुद बना ले, तो पाकिस्तान ने क्लेम किया हमारी अपनी है। <clears throat> पाकिस्तान की वैक्सीनेशन रेट भी बहुत ही ख़राब है, वो भी सीनोवैक के, स्पुतनिक भी लग रही है वैसे शायद वहाँ पर, लेकिन पाकिस्तान का वैक्सीने वैक्सीनेशन रेट भी बहुत ख़राब है। और उस वैक्सीनेशन के साथ साथ ये पोजीशन के आ, corona कितना पाकिस्तान में घूम रहा है ये भी अभी तक किसी को पता नहीं है, और एक्चुअल आंकड़े पाकिस्तान के कभी पता लग नहीं पाएंगे क्योंकि टेस्टिंग ही नहीं रही। और और ऐसा हालत है कि corona में कोई मारा भी जा रहा है तो उसको काउंट कर रहे हैं बुखार में या किसी दूसरी बीमारी में काउंट करके उसको दफना दिया जा रहा है और पता नहीं लग रहा। तो ये ये जो पाकिस्तान का झूठ था कि हमारे पास corona कम है, हमने बहुत अच्छा डील किया, इनफैक्ट ये झूठ अब उन्हीं के सामने आ गया। इंडिया की फिगर्स सबके सामने, हमारी सेकेंड वेव की फिगर्स भी सबके सामने। हमने ओपन में बताया कि हमारे पास ऑक्सीजन की कमी, हमने कहीं मीडिया सेंसरशिप नहीं लगाई, लेकिन पाकिस्तान में ये फिगर्स बिल्कुल दबाई गई। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये बताते हैं कि हॉस्पिटल से, इनफैक्ट कराची में भी अभी डेंगू की वजह से बताया जा रहा था कि हॉस्पिटल भरे हुए हैं, तो क्या corona की वजह से हॉस्पिटल नहीं भरे होंगे? भरे थे, लेकिन बताया नहीं गया। बट स्टिल china अब पाकिस्तान की ओर ट्रस्ट करने के मूड में नहीं है, उसकी पूरी नज़र है। पता ये लग रहा है कि वो पाकिस्तान से आने वाले जो जो लोग हैं उनको कंपलसरी क्वारंटाइन में डाल सकता है, लेकिन इससे पाकिस्तान china रिलेशंस ज़रूर खटाई में पड़ेंगे। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।